नमस्कार दोस्तों, अगर आप धनी एप्लीकेशन से पूरे पाँच लाख रुपए तक का personal loan लेना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर बात की जाएगी। धनी एप्लीकेशन से लोन लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा या फिर आप नुकसान में रहेंगे, इस टॉपिक के ऊपर भी बात करेंगे। और धनी एप्लीकेशन से आपको लोन अप्लाई करना चाहिए या नहीं, इसके बारे में भी आपको अपना ओपिनियन बताया जाएगा। और यहाँ पर सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, धनी एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपके पास सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड का ही होना ज़रूरी है। आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर धनी एप्लीकेशन के द्वारा लोन दे दिया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में लोन अप्लाई करने से लेकर बैंक खाते में पैसा आने तक का पूरा सफ़र आपको लाइव प्रोसेस इस वीडियो में दिखाया जाएगा। तो बने रहें इस वीडियो में अंत तक, आपके लिए ये वीडियो काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे एक बटन लाइक का प्रेस कर देना, चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए दोस्तों, इस कमाल की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको धनी एप्लीकेशन से लोन कैसे अप्लाई होता है इसका पूरा प्रोसेस बताएंगे। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में से धनी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। अब मैं स्क्रीन के ऊपर आपको साथ के साथ पूरा प्रोसेस दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको सिर्फ यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है इस एप्लीकेशन को। interface जो है आपके सामने कुछ इस प्रकार से नज़र आ जाएगा, आप देख सकते हैं। कुछ आपको टर्म एंड कंडीशन जैसे आपको थोड़ी सी परमिशन अलाउ करनी होगी, जैसे दो तीन बार यहाँ पर पूछा जा सकता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने धनी का जो है एडवर्टाइजमेंट शो हो गया है। अब यहाँ पर आपको सिंपली गेट स्टार्टेड वाली ऑप्शन दिखेगी, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब जो है क्लिक करने के बाद आपके सामने ये interface नज़र आएगा। सबसे पहले क्या करना होगा आपको, धनी एप्लीकेशन से अगर आपको personal loan लेना है तो सबसे पहले आपको पहले आपको धनी वन फ्रीडम कार्ड जो है एक्टिवेट करना होगा, उसके बाद आपको personal loan दिया जाता है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर धनी फ्रीडम कार्ड के ऑप्शन के ऊपर आपको टिक लगाना है। बाय डिफ़ॉल्ट जो भी आप मोबाइल नंबर यूज़ कर रहे होंगे वो आपके सामने स्क्रीन पे आ जाएंगे। बस आपको इनको सेलेक्ट करने के बाद सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर एक ओटीपी ऑटो कैप्चर किया जाएगा, आपका लॉगिन तुरंत हो जाएगा। अब आपको अलाउ करना है, ओटीपी जो है ऑटो कैप्चर कर लिया गया है, सिंपल आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आपको एक यहाँ पर पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ गया है, तो आपको अपने हिसाब से पासवर्ड बना लेना है। जब भी आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस पासवर्ड की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों जब आप एप्लीकेशन का पासवर्ड बना लेंगे, पासवर्ड के साथ जब फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे ना, तो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर फर्स्ट टाइम ये मैसेज डिस्प्ले होगा। आप देख सकते हैं पूरे पचास हज़ार रुपये की लिमिट मुझे धनी एप्लीकेशन ने दे दी है पहले से ही।
अगर मैं चाहूँ तो इसको तुरंत अपने बैंक खाते में ले सकता हूँ। आपके अनुसार, आपके डॉक्यूमेंट के अनुसार आपकी लिमिट थोड़ी कम भी हो सकती है, आपकी लिमिट थोड़ी ज़्यादा भी हो सकती है। धनी वन ने मुझे एप्लीकेशन में साइन अप करने के बाद पूरे पचास हज़ार रुपये का ऑफ़र दिया है। पचास हज़ार रुपये तक का instant personal loan मैं धनी से ले सकता हूँ। तो आपको मैंने स्क्रीन के ऊपर दिखा दिया है। सबसे पहले आपको इस लोन के बेनिफिट बताऊंगा। लोन लेने से पहले आपको धनी वन फ्रीडम कार्ड को एक्टिवेट करना होगा। उसके बाद जो है, जो भी अमाउंट होगी आपके बैंक खाते में तुरंत आप ले सकते हैं। अगर आप पचास हज़ार को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आप पचास हज़ार से अगर आपको ज़्यादा का लोन लेना है तो सबसे पहले आपको इनके साथ ये लोन का प्रोसेस कंप्लीट करना होगा, ये लोन आपको अवेल करना होगा। उसके बाद आपको लोन की रीपेमेंट करनी है। जब आपका लोन कंप्लीट हो जाएगा फिर धनी वन वाले आपकी एप्लीकेशन का रिव्यू करेंगे और आपकी लिमिट टाइम टू टाइम बढ़ाते रहेंगे। आपकी लिमिट वो है पूरी पाँच लाख तक भी हो सकती है। मेरा क्रेडिट स्कोर थोड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं है, जिसकी वजह से सिर्फ मुझे पचास हज़ार का ही लोन का ऑफ़र मिला है। आपके केस में दो लाख रुपए तक का भी हो सकता है और पूरे पाँच लाख तक का भी हो सकता है। अब आपको क्या करना है, सिंपल, अगर आपको ये अवेल करना है तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे सामने जो है ये पेज डिस्प्ले हुआ है। अब आपको क्या करना है, अगर आपका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर यस वाली ऑप्शन का ही चुनाव करेंगे। अगर लिंक नहीं है तो यहाँ पर आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए आपको 24 आवर वेट करना पड़ सकता है। अगर आपके आधार कार्ड के साथ नंबर लिंक है तो आप पहले वाली ऑप्शन को ही चूज़ करना, उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बता देता हूँ कि वहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डालने के बाद एक ओटीपी वेरीफाई करना होगा। ओटीपी आने के बाद आपकी पर्सनल डिटेल ऑटो कैप्चर कर ली जाएगी, सारी इन्फॉर्मेशन आपकी एड्रेस की वहाँ पर ऑटो कैप्चर हो जाएगी और उसके बाद आपका पैन कार्ड नंबर डालना होगा आपको। पैन कार्ड वेरीफाई होने के बाद ये जो लिमिट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होने के लिए रेडी हो जाएगी। दोस्तों जब आपका प्रोसेस डॉक्यूमेंटेशन का कंप्लीट हो जाएगा तो लोन जो है रेडी हो जाएगा आपके खाते में जाने के लिए। उसके बाद आप कंटिन्यू करके लोन सीधा अपने बैंक खाते में ले सकते हैं। बैंक खाते में लोन कैसे जाएगा अब मैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। लोन अप्लाई करने तक का प्रोसेस तो आप समझ ही गए होंगे कि कैसे होगा। अब जब लोन आपका इस एप्लीकेशन में आ जाएगा अमाउंट, जब लोन आपके लिए पचास हज़ार जितना भी आपने लेना चाहोगे आप, तो आपकी इस एप्लीकेशन में आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको पचास हज़ार की लिमिट मिली है, जितना आप यूटिलाइज़ करना चाहते हैं तो पचास हज़ार रुपया सिंपल यहाँ पर शो हो जाएगा। जितना आप डेली लिमिट में यूज़ करना चाहते हैं नीचे डेली लिमिट आपके सामने आ जाएगी। इन प्रोसेस लिखा है, जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप अपने बैंक अकाउंट में तुरंत पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
दोस्तों, मैंने लोन अप्लाई यहाँ पर अपने लिए नहीं किया है। अगर आप यही प्रोसेस फॉलो करेंगे तो आपका लोन डेफिनेटली अप्लाई हो जाएगा। मैं आपको लोन के बाद का प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर अवेलेबल लिमिट में आपको दिखाई देगा कि कितनी आपकी लिमिट है और उसमें से आप यूटिलाइज़ करेंगे। तो नीचे जो है डेली क्रेडिट लिमिट में जो नीचे इन प्रोग्रेस लिखा है, यहाँ से आप क्लिक करके अपने बैंक अकाउंट में पैसे लगा सकते हैं, वहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी। तो दोस्तों, यहाँ तक मैंने आपको सारा क्लियर कर दिया है कि धनी वन एप्लीकेशन से personal loan कैसे लेना है। देखिए, सबसे पहले आपको धनी वन फ्रीडम कार्ड को बाय करना होगा, उसके बाद आपको ये लिमिट मिलती है, उसके बाद आपको उस कार्ड के अगेंस्ट लोन दिया जाता है। ये एक बेसिकली क्रेडिट लाइन होती है। क्रेडिट लाइन जितना आप यूज़ करेंगे आपके क्रेडिट स्कोर के लिए भी अच्छी रहेगी और आपके क्रेडिट स्कोर के लिए बुरी भी रहेगी, क्योंकि अगर आप इस क्रेडिट लाइन का इस्तेमाल करेंगे, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप अपना क्रेडिट स्कोर जनरेट करना चाहते हैं, तब आपके लिए ये ऑप्शन सबसे ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप इसका इस्तेमाल सही तरीके से नहीं करें तो ये आपके क्रेडिट स्कोर को भी ख़राब कर सकता है। तो दोस्तों, आप यहाँ तक समझ गए होंगे कि धनी वन से एप्लीकेशन से लोन कैसे लेना है, कैसे अप्लाई करना है, बैंक खाते में कैसे आप ट्रांसफ़र करेंगे। तो मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है। दोस्तों, अभी तक के इस वीडियो में मैंने आपको लोन अप्लाई करने से लेकर बैंक खाते में पैसे आने तक का पूरा प्रोसेस आपको बता दिया है। अब बात आती है, जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था कि धनी से लोन लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा या आप नुकसान में रहेंगे। सबसे पहले इस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। दोस्तों, अगर फ़ायदे की बात करें, अगर आप यंगस्टर हैं या स्टूडेंट हैं, आप अपना first time CIBIL score generate करना चाहते हैं तो उस केस में ये लोन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। जब आप धनी वन फ्रीडम कार्ड को एक्टिवेट करेंगे तो आपका सिबिल स्कोर भी जनरेट उसी वक्त हो जाता है। जब यहाँ पर जितनी भी क्रेडिट लाइन आपको दी जाएगी उसमें से जितनी भी अमाउंट आप यूटिलाइज़ करते जाएंगे आपके सिबिल स्कोर पे इम्पैक्ट पड़ता रहेगा, सिबिल स्कोर आपका कम या ज़्यादा होता रहेगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि अगर आपको क्रेडिट कार्ड इन फ्यूचर जाके कोई और लेना है या फिर आप बड़ा लोन लेना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे लोन दे दिया जाता है। अब दोस्तों, हम बात करते हैं नुकसान के बारे में। dhani app se loan लेना आपके लिए कौन से नुकसान का कारण हो सकता है। देखिए, जब आप लोन लेंगे, लोन की अमाउंट आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, अगर आपने उसे सही समय पर वापस नहीं किया तब आपको दिक्कत परेशानी हो सकती है। धनी आपको लेट फीस, पेनल्टी और क्या-क्या इंटरेस्ट लगाएगा ये आप भी नहीं जानते हो, क्योंकि मैं बताना चाहूँगा ये कंपनियां जो हैं आपको लोन प्रोवाइड करने का काम करती हैं। तुरंत यहाँ पर पैसा तुरंत आपके खाते में तो आ जाता है, अगर आप उसे यूटिलाइज़ करने के बाद भूल गए वापस करना तो उस समय आपको दिक्कत परेशानी हो सकती है। दोस्तों, यहाँ पर मैं यही बताना चाहूँगा, जब भी आप personal loan के लिए अमाउंट यूटिलाइज़ करें तो उसको सही समय पर वापस ज़रूर कर लें, तब आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। अब दोस्तों, लास्ट में मेरा ओपिनियन बचता है कि क्या आपको धनी से लोन लेना चाहिए या नहीं। तो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा, आप धनी से ज़रूर लोन लीजिए अगर आपको ज़रूरत है। कहीं से लोन नहीं मिल रहा है तब आप इसकी तरफ ज़रूर जाइए। यहाँ पर आपको धनी कभी भी निराश नहीं करेगा।
क्योंकि आप यहाँ पर फ़ायदे में ही रहेंगे, नुकसान में नहीं रहेंगे। अगर आप लोन लेने के बाद आपकी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो प्लीज़ इस लोन को आपको वापस भी करना होगा। वापस करने के बाद अगर आप भविष्य में नहीं लेना चाहते हैं तो इस कार्ड को आप डीएक्टिवेट ज़रूर करवाइएगा, नहीं तो आपको पर मंथ इसका सब्सक्रिप्शन फ़ीस पे करना होगा। धनी वन जो कार्ड एक्टिवेट आप करेंगे लोन लेने से पहले, उसका एक मंथली सब्सक्रिप्शन होता है, उसका एक फ़ीस का मतलब आपको मंथली पे करना होता है, जिसके बाद आपको मतलब मेडिकल की फैसिलिटी भी मिलती है। यहाँ पर आप डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। काफ़ी सारे धनी के जो हैं आपको काफ़ी सारे ऑफ़रों का लाभ भी जो है कार्ड को एक्टिवेट करने के बाद मिल ही जाता है। तो यहाँ पर बताना चाहूँगा, जब आपको लोन की ज़रूरत है तब आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसे आप डीएक्टिवेट ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो आपको हर महीने इसका सब्सक्रिप्शन फ़ीस देना होगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको ये कार्ड लेना चाहिए या नहीं। दोस्तों लास्ट में बताना चाहूँगा, अगर आपको पैसों की ज़्यादा ज़रूरत रहती है, आप कहीं पे ऑनलाइन ज़्यादा स्पेंड करते हैं, एक दो महीने के लिए पैसे चाहते हैं, बिना किसी इंटरेस्ट रेट के साथ आप वापस करें, तो इसी केस में आप क्रेडिट कार्ड की जगह इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इनसे लोन लेने के बाद थ्री इक्वली इंस्टॉलमेंट में इनको पैसे वापस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका काफ़ी सारा फ़ायदा होने वाला है और उस केस में ही होगा जब आप ज़्यादातर यूटिलाइज़ करेंगे। अगर आप यूटिलाइज़ नहीं करेंगे तो मंथली आपको सब्सक्रिप्शन फ़ीस देना होगा। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगा है ये वीडियो इंपॉर्टेंट है तो एक लाइक तो बनता है, लाइक प्लीज़ करिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई कीमती सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करना। आपके सुझावों के आधार पर ही हम वीडियो तैयार करते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।